नमस्कार आप लोकल एटीन देख रहे हैं देखिए NTA की ओर से आयोजित नीट 2024 में रईवार की दोपहर बैसाली के दो परखंडों के नीजी स्कूलों में दो मुन्ना भाई गिरफतार किये गए हैं दोनों दूसरे परिक्षार्थियों की जगह पर परिक्षा दे रहे थे सिव्यस्य के सीटी कोडिनेटर आजिताब कुमार ने यह जानकारी दी है पहला मुन्ना भाई बैसाली परखंड के एक नीजी स्कूल में पकरा गया जो मुझपरपुर का डबलु कुमार है जो राम भज्जु कुमार की जगह परिक्षा दे रहा था वहीं दूसरा बीदुपुर के एक नीजी स्कूल के सेंटर से पकड़ा गया है यहाँ पर नरकतिया गंज का रहने वाला उडेद एहमद दिघा के एक अभ्यारती की जगह पर परिक्षा दे रहा था अजिताब ने बताया कि जिले में 6 सिंटर बनाए गये थे जिसमें कुल 3525 परिक्षारतियों को सामिल होना था वैसाली परखंड में एक नीजी स्कूल के केंदर पर दूसरे के बदले डबलु कुमार परिक्षा दे रहा था डबलु मुझपरपुर का निवासी है बिद्याले के प्रिंस्पल ने बताया कि पकड़े गए वेक्ती की गतिविधी पर सक होने की सूचना एंटी ए दिल्ली से हमें मिली थी बायोमेट्रिक जाच में वह पकड़ा गया सूचना पाकर बैसाली पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया थाना ध्यक्ष परविन कुमार ने बताया कि युवक से पूछता आज की जा रही है दूसरी ओर बिद्यूपूर पुलिस ने भी बिद्यूपूर के एक सेंटर से पकड़े गए मुन्ना भाई को गिरफतार किया है वहीं इस पर सिविल स्डी और आप बाबू बैठा ने बताया कि परिक्षा के इंद्रों पर मजिस्ट्रेट और पुलिस बल की तैनाती की गई थी इस कारण सेंटर के बाहर कोई गरवडी नहीं हुई है वहीं बताते चलें कि नीट यूजी के दौरान राची से छे फर्जी अभियर्थी पकड़े गए हैं एंटिये के सीटी कॉडिनेटर डॉक्टर राम सिंग ने बताया कि डीपीएस राची से दो सर्दला बिडला इस्कूल, डीएवी, बरियातु, डीएवी धुर्वा और कैबडियन इस्कूल से एक-एक अभियर्थी गिरफतार किये गए बरियातु से पकड़ा गया भियर्थी सोनु दूसरे चाटर अभिसेक के नाम पर परिक्शा दे रहा था सोनु भववा के मोहनिया का निवासी है डियेवी बर्यातु से पकड़े गए अभ्यारती का नाम आसीस है जो प्रियांसु के नाम पर परिक्षा दे रहा था आसीस भी बिहार का रहने वाला है लोकल एटिन के लिए पटना से उदव कृष्ण की रिपोट लोका आसीसस की बिए्परे कि रहा है